है यह वेलकम अगें मैं हुई अमन और आज का मारा टुटोरियल है एलेक्टो डांस पाइल पर और आज के इस टुटोरियल में आप सिखो गे हैर कट हैर कट एलेक्टो डांस स्टाइल का एक बेसिक मूव है एंड आ कि आपको हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे चलिए स्टाट करते हैं बिना किसी तरीक है गाइस आप भी घर बेटे बोन बेकिंग सिखना चाहते हैं तो आज ही हमारा बोन बेकिंग वन ओन का डांस को पर्चेस कीजिए और आज सही सिखना स्टाट कीजिए मोर डीटे हैंड को अपने हेट के पास घुमा कर सामने लाइए इसको ही पैसिक हेर कर बोला जाता है अब चाहे तो दो तरन भी ले सकते हो तो काई यह इसका बैसिक मूव था और अब इस बैसिक मूव को सिखने के बाद हम कुछ वेरीशन सिखेंगे तो सबसे पहले आप यह वेरीशन बेसे सब्सकेंगे에요 इसवेरीशन में आपको बोट हेंड की व्रीश को बैंड करना होगा और फिर हेंड को इस तरीके से से पास में ले कर आए और अपने सर के पीछे लेकर जाए और फिर हातों को आगे लेकर आएए सभी वेरीशन को सिखने के बाद आपको fast करने की कोशिश करनी होगी और इस variation में आप अपने हाथों की position को change भी कर सकते हैं और जब आप इसे change करेंगे तो यह different तरीके से दिखेगी variation third अपने hand को अपने face पर रखिए फिर अपने hand को घुमा कर आगे लाइए variation fourth इस variation में आपको variation first करना है फिर अपने दूसरा hand को अपने head के पीछे लेकर जाईए और अपने हाथों को आगे लेकर आईए फिर इसे भी fast करने की कोशिश किजिए variation fifth इसमें आपको बोथ hand को bend करना होगा और फिर अपने सर्ड से इस तरीके से गुमा कर लाना होगा आप चाहाओ तो इस तरीके से अपने hair को touch करके भी कर सकते हो यह variation आप electro dance की battle में entry के लिए यूज़ कर सकते हो variation six यह पिछले variation का reverse है इसमें आपको hand को पीछे लेकर जाना है और आगे लेकर आना है सेम उसमें उल्टा हो रहा था उसमें पहले हम हमारे सर के उपर ला रहे थे अभी हाँ सब को सर के पीछे से लेकर जाना होगा इस variation में आपको अपने hand को face पर रखना होगा फिर halfway में घूमा कर आगे लाना होगा बस इतना ही करना है सबसे पहले आप basic haircut सीखिए और उसे सीखने के बाद आप दीरे दीरे इन variation को try कीजिए और इन सीखने की कोशिच कीजिए जब आप इन सभी variation को भी सीख जाओगे तब आप haircut के जितने भी variation है उनको आपको slide के जो हमने पिछला जो हमारा move ता slide उसे के साथ join के कोशिच कीजिए और खुद का एक move create कीजिए क्यूंकि इससे आपकी creativity बढ़ेगी और आप धीरे दीरे इस तारीके से electro dance को सीखोगे मैंने जितने भी variation बता है जो slide में और जो हेर कट के अंदर उसमें बहुत सारे नए नए move create हो सकते है यदि हम इन दोनों को join करें तो आप कोशिच कीजिए अपने खुद दिमाग लगाई आप किस तरीके से इसे join कर सकते हैं और खास बात यह है कि जो हमारा haircut का move है इसके अं आप किसी भी तरीके से अपने हाथों को रख सकते हैं आप किसी भी तरीके से हाथों को घुमा सकते हैं इसमें कोई इसी पाउंडेशन नहीं है कि आपको इसी तरीके से हाथों को रखना होगा तो यह पॉइंट था तो आज का वीडियो हमारा सिर्पर इतना ही था वीडियो झाल झाल